Hello students, welcome back. आज हम लोग बात करेंगे Visual Communication के बारे में, इसके मीनिंग, एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बारे में। तो क्या होता है visual communication? Visual communication includes graph, diagram and other means of visual communication which are extremely useful. तो Visual Communication वो कम्युनिकेशन होता है जहाँ पे हम लोग ग्राफ का यूज़ करते हैं, डायग्राम का यूज़ करते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें समझाने के लिए आप देखते होंगे ये सब चीज़ों का यूज़ किया जाता है। जैसे ऑफिसेस में बात किया जाए तो ऑफिसेस में बहुत सारी चीज़ें समझाने के लिए हमको अलग-अलग पीपीटी बनाना होता है। जैसे अभी हम लोग आप पढ़ रहे हो तो ये पीपीटी बना हुआ है, तो ये एक Visual Communication का एक तरीका है। तो ग्राफ व्राफ से समझाने में ना चीज़ें ईजी हो जाती हैं। जैसे कोई कॉमर्स बैकग्राउंड का है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, वो बैलेंस शीट देख के समझ सकता है कितना एसेट्स है कितना लाइबिलिटी है। लेकिन कोई कॉमर्स बैकग्राउंड का नहीं है तो वो कैसे समझेगा कि क्या सेल पिछले साल कितना था, अब कितना था। तो इसको बहुत अट्रैक्टिव वे में समझाने के लिए हम लोग ग्राफ का यूज़ करते हैं। तो यही है Visual Communication. आप कम्युनिकेशन को और ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए इसका यूज़ करते हो। ग्राफ का आपने यूज़ किया, पीपीटी का आपने यूज़ किया, पिक्चर्स का आपने यूज़ किया, कोई भी चीज़ समझा, इमोजी आपने भेज दिया किसी को, तो ये सब Visual Communication का ही एक पार्ट होता है। यहाँ वर्ड्स नहीं है लेकिन चीज़ें आप ग्राफ के थ्रू, डायग्राम के थ्रू एक्सप्लेन कर रहे हो, तो ये सब Visual Communication में आता है। तो बहुत ही अच्छा माना जाता है। क्यों? क्योंकि कोई भी चीज़ को समझाने के लिए ये इजी हो जाता है। ठीक है, कोई लेमैन है उसको नहीं समझ में आता, वो आपके बैकग्राउंड का नहीं है, फिर भी आप उसको पिक्चर के थ्रू चीज़ों को समझा सकते हैं। जैसे इमोजी को ही ले लो, इमोजी भेज के आप अपने फीलिंग को एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो ये सब फ़ायदा होता है Visual Communication का। चीज़ों को एक्सप्रेस करना और ज़्यादा इजी हो जाता है, आप इजीली चीज़ों को एक्सप्रेस कर पाते हैं। तो नॉर्मली देखा जाए बिजनेस वर्ल्ड में तो ग्राफ का बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। ग्राफ के थ्रू आप बहुत सारी चीज़ें समझा सकते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट एडवांटेजेस। तो एडवांटेजेस क्या क्या है Visual Communication के? They give a bird eye view to the initial entire data. तो ये क्या है, पूरे डेटा को एक बार में देखने के लिए बर्ड आई व्यू दे देता है। मतलब आपको पूरा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप एक बार आपने ग्राफ देखा, ग्राफ देख के आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाती है कि सेल बढ़ा है कि घटा है, एसेट्स बढ़े हैं कि लाइबिलिटी बढ़ा है, क्या जो भी है, आपको ग्राफ देख के समझ में आता है, आपको नंबर्स नहीं पढ़ने पड़ते। एक आपको जनरल आइडिया तो पता चल ही जाता है कि हाँ पिछले साल के सेल में अब इस साल के सेल में कितना डिफरेंस है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है। Visual communication is more attractive to the eye, figures and dry but diagram delicate the eye. इसमें क्या है, Visual Communication जो है एक तरीके से हमारे आई के लिए बड़ा अच्छा होता है। क्यों? क्योंकि हमें अच्छा लगता है, अट्रैक्टिव लगता है, हमको चीज़ें समझ में आने लगती हैं। ठीक है, अगर आपको Visual Communication का यूज़ करके या फिर पीपीटी हम लोग यूज़ कर रहे हैं, इसके जगह पे अगर हम लोग कार्टून डाल दें तो आप लोगों को और अच्छा समझ में आएगा। ठीक है, तो ये भी एक अच्छा आइडिया है। तो ये हो गया एक तरीके का Visual Communication, कार्टून के थ्रू आपको कोई भी चीज़ हम समझा रहे हैं।
ठीक है, नेक्स्ट है diagram graph have a great memorising value. तो इनकी मेमोराइजिंग वैल्यू बहुत अच्छी होती है। कोई भी आप पिक्चर देखते हो तो वो जल्दी आपको याद हो जाता है इन टर्म्स ऑफ वर्ड्स। तो वही चीज़ है, तो इसकी मेमोराइजिंग वैल्यू बहुत अच्छी होती है, इसलिए इसको हर जगह पे यूज़ किया जाता है Visual Communication को। नेक्स्ट है they facilitate comparison of data relating to different period of time और डिफरेंट रीजन्स। इसमें क्या है, ये हमको हेल्प करता है बहुत सारे डेटा को एक साथ समझाने में। किसी डेटा को हमने रेड कलर से दिखा दिया, किसी को ब्लू कलर से दिखा दिया, किसी को वाइट कलर से दिखा दिया, किसी को ग्रीन कलर से दिखा दिया, तो अलग-अलग कलर से हम पूरे डेटा को समझा सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है कि सब चीज़ को एक साथ आप समझा सकते हैं। नेक्स्ट है graph and diagram have a visual appearance and therefore prove to be more impressive to the layman. वही लेमैन मैंने कहा ना, जो जानकार नहीं है उसके लिए भी Visual Communication बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, उसको चीज़ें समझ में आने लगती हैं, क्योंकि पिक्चर्स के थ्रू ये सब आप बहुत अच्छे तरीके से समझा सकते हो। कलर्स के थ्रू आपने कलर्स के अलग-अलग पैटर्न्स बना दिए तो लोगों को बहुत बढ़िया समझ में आने लगता है। यही इसको हम लोग बोलते हैं Visual Communication का एडवांटेज। अब आते हैं डिसएडवांटेज में, कुछ बुराइयाँ भी तो होंगी। Diagram graph can be present only limited information. Simple सी बात है, बहुत सारी चीज़ें नहीं, लेकिन लिमिटेड इन्फॉर्मेशन जो चीज़ नंबर्स में है उसको आप ग्राफ और डायग्राम के थ्रू समझा सकते हैं। नेक्स्ट है the visual aids give only the approximate rather than the exact value of the quantities. अब अगर आपने क्या किया, Visual Communication के थ्रू आपने नंबर्स गायब कर दिए, तो नंबर्स गायब कर देंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, मतलब आपको मिक्सचर यूज़ करना पड़ेगा। खाली आप Visual Communication यूज़ करके चीज़ को नहीं समझा सकते, आपको साथ ही साथ नंबर्स भी यूज़ करने पड़ेंगे। नेक्स्ट है these can not present non quantitative qualitative information such as the employees morale, company's goodwill, management competence etcetera. इसमें क्या बता रहा है, आप एम्प्लॉय के मोराल को नहीं समझा सकते, कंपनी की गुडविल को नहीं समझा सकते, मैनेजमेंट के कम्पिटेंस को नहीं समझा सकते। ये सब चीज़ें नंबर्स में नहीं है ना, नंबर्स में था तो आप ग्राफ यूज़ करके बता देते, तो ये सब चीज़ें आप नहीं समझा सकते Visual Communication से, तो ये भी एक इसका डिसएडवांटेज है। Next, diagram and graphs can be easily misinterpreted in the advertisement and propaganda. इसमें क्या बता रहा है कि ये जो डायग्राम्स होते हैं इसको लोग मैनिपुलेट भी कर सकते हैं, तो ये भी इसका डिसएडवांटेज ही है। It is difficult, time consuming and expensive develop good diagram, graph, chart etcetera. तो Visual Communication एक्सपेंसिव क्यों होता है? क्योंकि इसको बनाने में, इसको क्रिएट करने में बहुत सारा टाइम लगता है, और टाइम लगता है तो मतलब पैसे भी खर्च होंगे, तो इसीलिए इसको थोड़ा सा एक्सपेंसिव भी माना गया है। तो ये रहे हमारे disadvantages. Thank you student for watching. हमारे चैनल को प्लीज़ शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you.